Namashkar dosto, electrical technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical drawing पर है और ये electrical drawing का part 8 है। दोस्तों, पिछले दो वीडियो में हमने इन तीन मोटर के लिए कंट्रोल circuit को ड्रॉ किए थे। दोस्तों, फैन वन और फैन टू के लिए हमने कंट्रोल circuit Part 6 वाले वीडियो में ड्रॉ किए थे, ठीक है। उसके बाद Part 7 वाले वीडियो में हमने इस पंप के लिए कंट्रोल circuit को ड्रॉ किए थे, ठीक है। अब जो हमने कंट्रोल circuit ड्रॉ किए थे यहाँ पे, इनमें हमने सिंपली कंट्रोल circuit ड्रॉ नहीं किए थे, इनमें हमने बहुत सारे लॉजिक का इस्तेमाल करके कंट्रोल circuit को ड्रॉ किए थे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों, अब जो हमने पंप के लिए कंट्रोल circuit ड्रॉ किए थे उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रहा था। क्या प्रॉब्लम आ रहा था दोस्तों, देख लीजिए। यहाँ पे हमारा जो पंप था उसको यदि हम मैनुअल में स्टार्ट और स्टॉप करते थे तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती थी, यानी कि इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने पे मोटर हमारा स्टार्ट हो जाती थी और इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस करने पे मोटर हमारा बंद हो जाती थी, ठीक है। लेकिन जब हम इस सिलेक्टर switch को ऑटो में सेलेक्ट करते थे, ठीक है, और सेलेक्ट करने के बाद टाइमर के द्वारा हमारा जो पंप है उसको स्टार्ट करते थे, तो क्या होता था दोस्तों, देखिए, हमें यदि इस पंप को बंद करना है तो हमें फैन टू या फिर फैन वन को बंद करना पड़ता था, ठीक है। इसको बंद करने पे हमारा जो पंप था वो भी बंद होता था, ठीक है दोस्तों। लेकिन यदि हमें केवल इस पंप को बंद करना है तो बंद नहीं हो पाती थी। क्यों नहीं बंद हो पाती थी? क्योंकि इस पंप को स्टार्ट करने के लिए हमने टाइमर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ किए थे और ये जो कॉन्टैक्ट है वो ऑलरेडी चेंज रहते थे। कब तक चेंज रहते थे? जब तक हमारा फैन चालू रहेगा, ठीक है। यानी कि यदि हमारा फैन चालू है तो हम इस पंप को बंद नहीं कर सकते। अब जो लास्ट वीडियो था उसमें मैंने आपको दो उपाय बताए थे जिसमें आप इस पंप को बंद कर सकते थे। यहाँ पे हम यदि इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हम केवल इस पंप को बंद कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन ये था कि हमारा जो सेलेक्टर switch था उसका सिलेक्शन चेंज कर दें, यानी कि वो पोजीशन पे कर दें या फिर मैनुअल में कर दें तो हमारा जो पंप है वो बंद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। लेकिन हमें यदि इस circuit को इंटरलॉक करना है, यानी कि हमें केवल इसी स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके बंद करना हो तो क्या करें? तो देखिए दोस्तों, इस video में मैं आपको यही समझाने जा रहा हूँ कि किस प्रकार से हम हमारा जो टाइमर है उसको इंटरलॉक करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, आपके लाइक और कमेंट ही मुझे इंस्पायर करते हैं कि आपके लिए और बहुत सारे वीडियो बनाऊं और जो मेरा Electrical नॉलेज है आपके साथ शेयर करूं। दोस्तों, मैं इस वीडियो पर टारगेट करता हूं 200 लाइक और 100 कमेंट का, तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी लाइक और कमेंट कर दीजिए। दोस्तों, यदि हमें कोई circuit को ड्रॉ करना है तो सबसे पहले हमें तो प्रॉब्लम मालूम होना चाहिए, ठीक है, यानी कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है और उसके लिए हमें क्या करना है, ठीक है। तो हमारा प्रॉब्लम क्या आ रही है दोस्तों, उसके बारे में देख लीजिए। देखिए, यहाँ पे हमारा जो पंप था उसको बंद करने पे बंद नहीं हो रहा। अब हमें यहाँ पे क्या करना है कि ये जो टाइमर का कॉइल है इसको इंटरलॉक करना है, ठीक है दोस्तों। यदि हमें इसको इंटरलॉक करना है तो यहाँ पे हमें एनओ या फिर एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करना पड़ेगा। दोस्तों, यहाँ पे आप इस वीडियो को पुश करिए और पुश करने के बाद आप कमेंट करिए कि यहाँ पे हम कौन सा कॉन्टैक्ट यूज़ करें, एनओ यूज़ करें या फिर एनसी यूज़ करें।
आई होप कि आपने कमेंट कर दिए होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे कौन सा कॉन्टैक्ट यूज़ करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमें एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करना पड़ेगा। एनसी कॉन्टैक्ट क्यों यूज़ करेंगे मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब हम इस फैन को स्टार्ट करें तो उसके साथ साथ हमारा जो टाइमर है वो भी ऑपरेट होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्यों ऑपरेट होना चाहिए? क्योंकि फैन के स्टार्ट होने के साथ साथ हमारा जो टाइमर है उसका काउंटडाउन भी स्टार्ट हो जाना चाहिए। ठीक है, और उसके काउंटडाउन कंप्लीट होने पे हमारा जो पंप है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए हम यहाँ पे एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो इंटरलॉकिंग है वो एनसी कॉन्टैक्ट के द्वारा होगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक एनसी कॉन्टैक्ट लगा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर हमने एक एनसी कॉन्टैक्ट लगा दिया। दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है के टू। ठीक है, यहाँ पे मैंने डैश डैश कर दिया। डैश डैश क्यों किया दोस्तों? क्योंकि अभी हमने डिसाइड नहीं किया कि ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो किस कॉन्टैक्टर का होगा। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इस circuit को ब्रेक करने के लिए एक एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल कर लिया। अब ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो किसका होना चाहिए उसके बारे में डिसाइड कर लेते हैं। ठीक है, देखिए अब हमें ये जो टाइमर है उसको कब बंद करना है, जब हमारा ये वाला पंप है वो स्टार्ट हो जाए। ठीक है, यानी कि ये हमारा पंप स्टार्ट होने के बाद हमारा जो टाइमर है वो काम करना बंद कर देना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो कॉन्टैक्ट होगा वो इस पंप का एनसी कॉन्टैक्ट होगा। लेकिन दोस्तों ये जो हमारा पंप है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो यदि हम डायरेक्टली यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं तो क्या होगा दोस्तों, देखिए जब हमारा पंप ये स्टार्ट होगा तो ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है ये एनओ तो हो जाएगा, लेकिन जैसे ही हम इस पंप को बंद करते हैं इस स्टॉप पुश बटन के द्वारा तो क्या होगा दोस्तों, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएगा, यानी कि एनसी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इसके एनसी होने पे पावर सप्लाई दोबारा इस टाइमर में चली जाएगी और दोबारा हमारा टाइमर का काउंटडाउन चालू हो जाएगा और कुछ समय बाद अपने आप हमारा जो पंप है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ नहीं कर सकते हमारे पंप का। ठीक है, तो क्या करें तो दोस्तों यहाँ पे हमें एक अजलरी कॉन्टेक्टर का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है, और उसी अजलरी कॉन्टेक्टर का ये एनसी कॉन्टैक्ट होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम एक अजलरी कॉन्टेक्टर ले लेते हैं। ठीक है, तो हमारे पास ये Electrical इक्विपमेंट है जिनका प्रयोग करके हम Electrical circuit को ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा अजलरी कॉन्टेक्टर हो गया, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, और हमारा जो circuit है यानी कि फैन वन का जो कंट्रोल circuit है इसमें पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, अब इसको मैं क्या करता हूँ कि न्यूट्रल सप्लाई के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है इसको नाम दे देते हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा circuit है वो फैन वन का है। ठीक है, तो ये हमारा फैन वन के लिए कॉन्टेक्टर जो यूज़ किया गया था वो के वन है। ठीक है, अब यहाँ पर हमने एक ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर ऑलरेडी यूज़ किया था, यानी कि K one dash A already एक यूज़ कर लिया। ठीक है, तो जो हमारा दूसरा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर होगा उसको हम नाम दे देते हैं के वन डैश ए टू। ठीक है, यानी कि यहाँ पे के वन का दूसरा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर आ गया और इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट में बहुत सारे ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट भी है। ठीक है, यानी कि तीन एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट। ठीक है दोस्तों, अब ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर था इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट थी यानी कि इकतालीस नंबर और बयालीस नंबर, ठीक है, इसका प्रयोग हमने यहाँ पे कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का टर्मिनल नंबर है उसको चेंज कर देते हैं, यानी कि इकतालीस नंबर और बयालीस नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे डिसाइड हो गया कि ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का होगा, ठीक है। तो ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर है इसका नाम क्या है, के वन डैश ए टू, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे इसका नाम लिख देता हूँ, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर में पावर सप्लाई पहुँचाना है। तो इसको भी पावर सप्लाई हम यहाँ से डायरेक्टली दे देंगे, ठीक है। तो इस circuit को मैं आगे बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करने पे इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर में भी पावर सप्लाई डायरेक्टली चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर है इसमें हमें डायरेक्ट पावर सप्लाई नहीं पहुँचाना है, क्योंकि यदि इसमें डायरेक्ट पावर सप्लाई चला जाएगा तो ये एनसी कॉन्टैक्ट दोबारा एनओ बन जाएगा, ठीक है। और एनओ बनने के बाद हमारा जो टाइमर है वो ऑपरेट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इसको हमें क्या करना है कि इस circuit को भी ब्रेक करना पड़ेगा। अब इस circuit को ब्रेक करने के लिए हमें यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ करना पड़ेगा। तो ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर था इसको ब्रेक करने के लिए क्या करें, तो यहाँ पे हमें एक एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से एक एनओ कॉन्टैक्ट कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने एक एनओ कॉन्टैक्ट पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब ये जो पावर सप्लाई है वो ब्रेक हो गया, ठीक है। तो दोस्तों ये जो एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किया हमने वो हमारा पंप थ्री के लिए जो कॉन्टैक्टर यूज़ किया गया उसका एनओ कॉन्टैक्ट होना चाहिए, ठीक है। यानी कि इस कॉन्टैक्टर का एनओ कॉन्टैक्ट ये वाला होना चाहिए, ठीक है। तो इसका मैं नाम लिख देता हूँ यहाँ पे के थ्री, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हमारा कॉन्टैक्टर था इसका एनओ कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया। अब दोस्तों आपके माइंड में एक सवाल आया होगा कि हमारा जो पावर कॉन्टैक्टर था उसमें केवल दो कॉन्टैक्ट हैं, एक एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट, ठीक है। अब जो हमारा पंप का circuit था उसमें हमने ऑलरेडी एक एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर लिए, तो हमारे पास दूसरा एनओ कॉन्टैक्ट कहाँ से आ गया? तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे यदि हमें और एनओ कॉन्टैक्ट चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं कि ये जो हमारा कॉन्टैक्टर होता है उसके ऊपर में हम एक एड ऑन ब्लॉक लगा सकते हैं, ठीक है। और एड ऑन ब्लॉक को लगाने के बाद हमें और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो हमने यहाँ पर एड ऑन ब्लॉक का उपयोग कर लिया, ठीक है दोस्तों। अब यदि आप एड ऑन ब्लॉक को नहीं लगा सकते तो यहाँ पे एक और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का उपयोग कर सकते हैं, तो उसके द्वारा एनओ कॉन्टैक्ट और एनसी कॉन्टैक्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा दोस्तों, देखिए यदि हमारा ये जो पंप है वो स्टार्ट होता है तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा, ठीक है। और इसके एनसी बनने पे इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर में पावर सप्लाई चली जाएगी और इसमें पावर सप्लाई जाने पे यहाँ पे जो एनसी कॉन्टैक्ट यूज किए थे वो एनओ बन जाएगा, ठीक है। एनओ बनने पे क्या होगा, ये circuit जो है ब्रेक हो जाएगा और ब्रेक होने पे पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा और जो टाइमर है वो ऑपरेट होना बंद हो जाएगा। यानी कि हमारा जो टाइमर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज हुए थे वो दोबारा नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे एक और प्रॉब्लम आ रही है। क्या प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, देखिए यहाँ पे हमारा जो सिलेक्टर switch था उसको हमने ऑटो पोजीशन पे रखे थे, ठीक है।
और ऑटो पोजीशन पे रखने पे पावर सप्लाई इन दोनों ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट के द्वारा जाती थी, ठीक है। तो यहाँ पे टाइमर जो था वो ऑफ हो गया। ऑफ होने पे क्या होगा, इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट नॉर्मल पोजीशन पे चले जाएगा और नॉर्मल पोजीशन पे जाने पे इसका पावर सप्लाई ब्रेक हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे पावर सप्लाई जा नहीं पाएगी। अब यहाँ पे जो हमारा होल्डिंग circuit था वो होल्ड नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि यहाँ पे पावर सप्लाई तो है ही नहीं, क्योंकि हमारा जो सिलेक्टर switch था वो circuit को यहाँ पे ब्रेक करके रखा है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो होल्डिंग circuit था इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो कैसे मॉडिफाई करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो हमारा होल्डिंग circuit था उसको हम थोड़ा सा आगे मूव करेंगे, ठीक है। अब जो हमारा होल्डिंग circuit के लिए पावर सप्लाई आई थी ये वाली, इसको हमें पावर सप्लाई यहाँ से देना है, ठीक है। यानी कि एक बार यहाँ से लाके इस एनओ कॉन्टैक्ट के इनकमिंग टर्मिनल पे देना है, यानी कि तेरह नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो हमारा होल्डिंग circuit था उसको पावर सप्लाई हमारा जो सिलेक्टर switch था उसके ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया, जिससे कि हमारा जो टाइमर है वो ऑफ होने के बाद भी पावर सप्लाई होल्डिंग circuit के द्वारा इस कॉन्टेक्टर में चले जाए और जो हमारा पंप है वो रनिंग कंडीशन में रहे। तो यहाँ पे हमारा ये जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी एक और प्रॉब्लम है। यहाँ पर हमने के थ्री का एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किया था, ठीक है। यानी कि इस कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट एनओ जो था उसको हमने यहाँ पे यूज़ किए थे, ठीक है। अब यदि हम इस पंप को बंद करते हैं स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके, ठीक है, तो ये बंद हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बंद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। लेकिन जैसे ही ये बंद होता है तो क्या होगा, इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट जो एनसी बना हुआ था वो एनओ हो जाएगा। क्यों एनओ हो जाएगा? क्योंकि हमारा ये वाला कॉन्टेक्टर दोबारा ऑफ हो गया, इसको ऑफ होने पे एनओ कंडीशन में दोबारा आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके एनओ होने पे इसका जो पावर सप्लाई है वो ब्रेक हो जाएगा और इसके पावर सप्लाई ब्रेक होने पे ये दोबारा एनसी कॉन्टैक्ट बन जाएगी, ठीक है। और ये जो हमारा टाइमर है उसमें दोबारा पावर सप्लाई चली जाएगी, जिससे कुछ समय बाद हमारा जो पंप है वो दोबारा ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो हमारा टाइमर है वो दोबारा ऑपरेट ना हो, इसके लिए हम क्या करें? तो देखिए ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है इसको ऑन करके रखना पड़ेगा। अब इसको ऑन करके रखने के लिए हमें यहाँ पे एक होल्डिंग circuit बनाना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है के वन डैश ए टू, इसका भी एक एनओ कॉन्टैक्ट हमें यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। यानी कि जैसे कि हमने इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करके रखने के लिए एनओ कॉन्टैक्ट यहाँ पे यूज़ किए थे, सेम टू सेम हमें यहाँ पे भी एक एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ करना पड़ेगा, जिससे कि एक बार कॉमन आने के बाद इस कॉन्टेक्टर को दोबारा पावर सप्लाई मिलता रहे। यदि हमारा जो पंप है वो बंद भी हो जाए तो हमारा पावर सप्लाई होल्डिंग circuit के द्वारा चला जाए, ठीक है। तो ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था इसमें हमारे पास बहुत सारे एनओ कॉन्टैक्ट थे, ठीक है। तो इसमें से हम तेईस नंबर और चौबीस नंबर टर्मिनल वाले एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। और इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसका, उसको हमें यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो मैं इसको पहले कनेक्ट कर देता हूँ, उसके बाद से इसका नाम लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया और इसको पावर सप्लाई हमें यहाँ से देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने होल्डिंग circuit बना दिया, ठीक है। यानी कि ये जो कॉन्टेक्टर था इसको ऑन होने के बाद ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और इसको होल्ड करके रखेगा, यानी कि पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते रहेगी।
और ये जो टाइमर है वो उसका पावर सप्लाई भी ब्रेक होकर रहेगा, ठीक है। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है वो किसका है, तो के वन डैश ए टू का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसका नाम लिख देता हूँ जिससे कि कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो मैंने यहाँ पे इसका नाम लिख दिया के वन डैश ए टू का ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है, ठीक है। और ये जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो हमारा पंप का ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था, यानी कि के थ्री का, तो इसका भी नाम लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा एनओ कॉन्टैक्ट के थ्री का हो गया, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से हम इस टाइमर को इंटरलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो आज हमने circuit को ड्रॉ किए हैं इसको हम एंटी पंपिंग circuit कहते हैं, यानी कि किसी कोयल में एक बार पावर सप्लाई जाने के बाद उसमें दोबारा पावर सप्लाई ना जाए उसके लिए हम इंटरलॉकिंग करते हैं, ठीक है। और उस इंटरलॉकिंग को हम एंटी पंपिंग circuit कहते हैं, ठीक है। दोस्तों I hope कि ये जो circuit है वो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया और कुछ ज़्यादा ही कन्फ्यूजन हो गया, ठीक है। तो मैं आपको एक बार और इसको अच्छे से explain कर देता हूँ जिससे कि आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाए। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा फैन वन है उसको ऑन करने के लिए इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करना पड़ता था, ठीक है। इसको प्रेस करने पे हमारा जो कॉन्टेक्टर था वो ऑन हो जाती थी और ये जो circuit है इसमें एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ किया गया, ठीक है। तो पावर सप्लाई क्या हुआ, डायरेक्ट आती थी और जो हमारा टाइमर है वो ऑन हो जाती थी, ठीक है। यानी कि इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने पे हमारा जो फैन है वो स्टार्ट हो जाएगा और जो टाइमर है उसका काउंटडाउन चालू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब इस टाइमर के काउंटडाउन कंप्लीट होने पे क्या होगा, ये जो हमारा टाइमर वन है उसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट चेंज होंगे। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनओ से एनसी बन जाएगा, ठीक है। एनसी बनते ही क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होके इस कॉन्टेक्टर में चली जाएगी, जिससे कि हमारा जो पंप है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही इस कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई आती है तो इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है, यानी कि ये वाला एनओ कॉन्टैक्ट, ये एनओ से एनसी बन जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ से पावर सप्लाई आगे फ्लो होने लगेगा, ठीक है। अब जैसे ही पावर सप्लाई यहाँ से आगे फ्लो होगा ये तो ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी, ठीक है। और इसके ऑन होते ही इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, यानी कि ये एनसी कॉन्टैक्ट और ये एनओ कॉन्टैक्ट, ये दोनों के दोनों चेंज हो जाएंगे। एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाएगा और एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाएगा, ठीक है। अब इसके एनसी बनने से क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते रहेगा, ठीक है। और इसके एनओ बनने से circuit ब्रेक हो जाएगा, यानी कि इस टाइमर में पावर सप्लाई जाना बंद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही हम इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा जो पंप है वो बंद हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बंद होने से क्या होगा दोस्तों, ये जो एनओ कॉन्टैक्ट जो एनसी बन गया था वो दोबारा एनओ कॉन्टैक्ट बन जाएगा, ठीक है। एनओ कॉन्टैक्ट बनने पे भी ये जो कॉन्टेक्टर है वो बंद नहीं होगा। क्यों नहीं बंद होगा, क्योंकि इसका जो होल्डिंग circuit था हमने यहाँ पे यूज़ किया, ठीक है। तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते रहेगा और इसके कॉइल में जब तक पावर सप्लाई मिलेगा तब तक ये ऑन रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से हमारा जो पंप है वो बंद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब यदि हमें दोबारा केवल इस पंप को ऑन करना है तो हम मैनुअली ही ऑपरेट करा सकते हैं, ठीक है।
और यदि हमें इस टाइमर को दोबारा रीसेट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस फैन को बंद करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि हम इसको बंद करते हैं तो सभी पावर सप्लाई ब्रेक हो जाएगी और सब कॉन्टेक्टर नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि ये जो कंट्रोल circuit है वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी देखिए ये जो हमने कंट्रोल circuit ड्रॉ किया था वो केवल फैन वन के लिए ड्रॉ किए थे। सेम टू सेम जो circuit है वो फैन टू के circuit में भी ड्रॉ करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे सिंपली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ जिससे कि हमारा टाइम बच जाए। तो दोस्तों ये जो circuit मैंने बनाया था इसको कॉपी करके फैन टू के circuit में पेस्ट कर दिए, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारा circuit है इसमें जो कॉन्टेक्टर यूज़ किए गए थे उनका नाम चेंज करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक मिस्टेक है, ये जो कॉन्टेक्टर है वो के टू है, ठीक है। तो इसको मैं चेंज करके दोबारा के टू कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये यहाँ पर हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है ये हमारा K two dash A two हो जाएगा, ठीक है। इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पे यूज़ किए थे तो इसका भी नाम हमारा K two dash A two हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका एन सी कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पे भी यूज़ किए थे, ठीक है। तो इसका भी नाम चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे K two dash A two हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अभी देखिए यहाँ पर हमारा के थ्री का एनओ कॉन्टैक्ट ही रहेगा, ठीक है। ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसके ऊपर में जो हम एडोम ब्लॉक लगाएंगे उसमें से हम दो एनओ कॉन्टैक्ट का उपयोग कर लेंगे, ठीक है। और उन दोनों एनओ कॉन्टैक्ट का उपयोग हम फैन वन के circuit में और फैन टू के circuit में कर दिए, ठीक है। तो फैन वन के circuit में जो एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किया गया था उनका टर्मिनल नंबर हम चेंज कर देते हैं जिससे कि कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का टर्मिनल नंबर है वो थर्टी थ्री और थर्टी फोर कर दिया और फैन टू के जो circuit था उसमें जो एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किए थे उसमें फोर्टी थ्री और फोर्टी फोर कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इनका जो टर्मिनल नंबर था मैंने चेंज कर दिया, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों आपके लाइक और कमेंट ही मुझे इंस्पायर करती है कि मैं आपके लिए और बहुत सारे वीडियो बनाऊं। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा।